हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को आप बच्चों के sweater, gents sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 10 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, फिर से 10, इस तरह से बार बार 10-10 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। और अगर किसी प्रोजेक्ट पर इस डिजाइन को एडजस्ट करते टाइम 10 के मल्टीपल प्लस दो फंदे रख के भी अगर आपके कुछ फंदे एक्स्ट्रा बच जाते हैं तो उनको आप दोनों साइड पर उल्टा बुनकर एडजस्ट कर सकती हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 32 फंदे यानी 32 फंदे, 10 के मल्टीपल करके और दो फंदे एक्स्ट्रा। अब देखिए यहाँ पर मैंने फंदे डालकर एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाई हुई है। आप अपने स्वेटर के लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर बनाकर जो फंदे बढ़ाने हैं वो आप इसमें उल्टी तरफ से बढ़ा लीजिए और फिर सीधी साइड से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। अब जैसे मैं आपको यहाँ पर 32 यानी 32 फंदे में बनाकर दिखाऊंगी, सेम आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर ये एडजस्ट हो जाएगा। यहाँ पर हमारी चार बेसिक रो बनेंगी जिन्हें हमें दोबारा से रिपीट नहीं करना है। ये सिर्फ जब हम डिजाइन को शुरू करेंगे तब ही हमें ये चार सिलाइयाँ बनानी है। ये डिजाइन हमारा 12 सिलाइयों का है और 24 सिलाइयों में कंप्लीट होता है। तो मैं आपको यहाँ पर 24 सिलाइयाँ पूरी बनाकर दिखाऊंगी। और ये जो चार सिलाइयाँ अब हम स्टार्टिंग में बनाएंगे ये सिर्फ हमें एक बार डिजाइन को शुरू करते टाइम बुननी है। तो देखिए पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो एज स्टिच के बाद देखिए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तो देखिए एज स्टिच के बाद हमने चार फंदे उल्टे बनाए। अब धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। तो ये देखिए ये जो एज स्टिच के बाद चार उल्टे, दो सीधे, चार उल्टे, ये जो हमने डिजाइन बनाया, अब इसी को आपने बार बार रिपीट करना है। तो देखिए एक, दो, तीन और ये चार। तो टोटल यहाँ पर आठ फंदे हो जाएँगे क्योंकि चार इधर के डिजाइन के हैं, चार नेक्स्ट वाले डिजाइन के हैं। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे और देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे। तो देखिए चार उल्टे ये, दो सीधे और चार इधर से उल्टे, ये दस हो गए। सेम हमें फिर से रिपीट करना है, तो धागा अपनी तरफ ही रहेगा और नेक्स्ट वाले डिजाइन के चार फंदे और उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। यही दस दस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाइए और लास्ट में आपका एक फंदा बचेगा जो कि आपका एज स्टिच है, इसे उल्टा बुनिए। अब देखिए जो बाई चांस अगर एक्स्ट्रा फंदे होते हैं तो दोनों साइड में हाफ हाफ करके आप उनको एडजस्ट कर सकते हो। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और जो हमारी बेसिक रो है वो पहली कंप्लीट हो गई है, अब ये दूसरी है। इन चार सिलाइयों के बाद हमारा डिजाइन शुरू होगा। अब जो फंदे इधर उल्टे बनाए वो इधर सीधे बनेंगे, जो इधर सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे। तो ये देखिए पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। धागे को पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागे को अब अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर हमें आठ फंदे सीधे बुनने हैं, चार इधर वाले डिजाइन के हैं और चार नेक्स्ट वाले डिजाइन के हैं। तो ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे और यहाँ हमें आठ फंदे सीधे बुनने हैं, चार इस वाले डिजाइन के और चार नेक्स्ट वाले डिजाइन के। तो ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर धागा पीछे करेंगे, चार फंदे यहाँ सीधे, क्योंकि लास्ट में हमारे पांच बच गए हैं, एक, दो, तीन और ये चार सीधे आ गए और धागा अपनी तरफ करके एज स्टिच को उल्टा बुन लेंगे। तो ये जो हमारी बेसिक रो है ये दो कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए तीसरी इसकी बेसिक रो पर। ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये देखिए दो। अब ये वाले जो दो उल्टे फंदे हैं और ये जो सीधा है, इस सीधे फंदे को ऐसे लेंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई में पहले डाल देंगे। इस सीधे वाले को पलट के इसके आगे कर देंगे और इन तीनों फंदों को अब हम सीधा बनाएँगे। एक, ये पूरी सिलाई हमारी सीधी बनेगी लेकिन फंदे ट्विस्ट करते हुए। दो और ये तीन। अब देखिए इधर से ये सीधा फंदा और इधर से दो उल्टे फंदे। बैक साइड से इन उल्टे फंदे में सिलाई डाल लेंगे और इस सीधे वाले को उतारेंगे और यहाँ आगे से इस सिलाई में ले आएँगे। इन दोनों को पीछे से लाएँगे और यहाँ बीच में कर देंगे और तीनों फंदों को सीधा बनाएँगे। एक, दो और ये तीन। अब देखिएगा यहाँ पर हमारे जो है अब चार फंदे सीधे बनाए जाएँगे। एक और ये दो। यहाँ तक तो होता है हमारा ये एक डिजाइन और दो फंदे इस नेक्स्ट वाले डिजाइन के सीधे बुने जाएँगे तो बीच में आ जाएँगे टोटल हमारे ये चार फंदे, क्योंकि दो इस डिजाइन के हैं, दो नेक्स्ट वाले डिजाइन के हैं। अब ये दो उल्टे और एक सीधा, इस सीधे वाले में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसको हम इन दोनों के यहाँ पर लाकर डालेंगे और ये तीन फंदे अब सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये वाले फंदे ट्विस्ट करने हैं, एक सीधा और दो उल्टे। तो बैक साइड से इन दो फंदों में हम ऐसे सिलाई लेंगे, इस सीधे वाले को उतारेंगे और आगे से इस सिलाई में डाल देंगे। इन दोनों फंदों को पीछे से बीच में कर देंगे और तीनों फंदों को अब हम सीधा बनाएँगे। तो ये इस तरह से इसमें हमें फंदे ट्विस्ट करने हैं। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे इस डिजाइन के, दो नेक्स्ट वाले डिजाइन के, तो ये चार यहाँ अब हम सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये दो उल्टे और ये सीधा, आगे से सीधे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इन दो में बैक साइड से ऐसे सिलाई डाल लेंगे और इसको पलट के आगे कर देंगे। और ये देखिएगा अब इस फंदे को हम ऐसे तीनों को सीधा बना लेंगे।
और अब हमें ये नेक्स्ट वाले फंदे ट्विस्ट करने हैं। इस सीधे को छोड़ के इन उल्टे फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे, इसको ऐसे उतार कर यहाँ ले आएंगे और इन दोनों फंदों में ऐसे करके हम सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये हमारे ट्विस्ट करने के बाद फंदे इस तरह से आपको दिखेंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इसमें से हम दो फंदों को सीधा बुन लेंगे और एज स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो इस तरह से हमारी जो बेसिक रो है वो तीसरी कंप्लीट हो गई है। चौथी सिलाई है और ये हमारी बेसिक रो में लास्ट रो है। इसे हम पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये चार सिलाइयाँ जब डिजाइन की स्टार्टिंग होती है तब आपको शुरू में बनानी है। उसके बाद इस डिजाइन में जब एक डिजाइन कंप्लीट होगा तो दूसरे डिजाइन में ये अपने आप एडजस्ट हो जाएंगे। तो इस फोर्थ रो को हम उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार बेसिक रो कंप्लीट हो गई हैं और अब यहाँ से हमारे डिजाइन की पहली सिलाई बनेगी। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, लेकिन आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको ये डिजाइन समझ में आ जाए, क्योंकि जितना थोड़ा सा ये देखने में आपको सुंदर लग रहा है ना, बनाने में भी थोड़ा सा मुश्किल है। इसीलिए आप वीडियो के साथ साथ ही इसे बनाइए तो आसानी से आपका डिजाइन बन जाएगा। अब देखिए यहाँ से हम डिजाइन की पहली सिलाई को बुनना शुरू करेंगे। तो ये हमारा पहला फंदा एज ए स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये देखिए दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे और ये जो छह फंदे आपको देखिए ट्विस्ट किए हुए ये इकट्ठे से आपको दिख रहे हैं, इनको हम सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर देखिए ये जो चार फंदे आपको दिख रहे हैं इनको आप उल्टा बनाइए। देखिए यहाँ तक हमारा एक डिजाइन कंप्लीट होता है। एज स्टिच के बाद दो उल्टे, छह सीधे और दो उल्टे, तो ये एक डिजाइन बनता है। यहाँ से फिर नेक्स्ट डिजाइन शुरू हो जाता है। तो देखिए अब हमने ये वाले दो फंदे भी उल्टे बनाए, तो यहाँ चार एक साथ आपको उल्टे दिखेंगे। धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे इस डिजाइन के, दो नेक्स्ट वाले डिजाइन के, ये चार हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर हम धागा पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और लास्ट में तीन फंदे हैं, इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तो डिजाइन की यहाँ से हमारी पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए डिजाइन की दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। अब जो फंदे इधर से उल्टे बनाए वो इधर सीधे, जो इधर से सीधे बनाए वो इधर उल्टे। तो देखिए थोड़ा सा आप देख लीजिए, एज स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और छह उल्टे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, दो इधर वाले डिजाइन के, दो नेक्स्ट वाले डिजाइन के। तो देखिए एक दो तीन और ये चार, फिर धागा अपनी तरफ छह उल्टे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। फिर धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार और फिर धागा अपनी तरफ करके छह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, दो फंदे सीधे बनाइए और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो डिजाइन की दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और देखिए ये जो दो उल्टे हैं, एक फंदे को हम ऐसे सीधा बनाएंगे। अब ये वाला जो फंदा है इसको हम ऐसे सिलाई पर लेंगे, इस उल्टे वाले को हम यहाँ पर डाल देंगे और इस फंदे को यहाँ ले आएंगे। और अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ये हमने देखिएगा यहाँ पर दो चार और ये छः फंदे सीधे बना लिए। अब इस फंदे को छोड़कर बैक साइड से इस उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, इसको उतारेंगे और यहाँ ले आएंगे। इसको हम आगे करके पहले सीधा बुनेंगे। तो ये देखिए सात फंदे हो गए और ये आठ हो गए हमारे इस तरह से। अब यहाँ पर ये जो आपको उल्टे दिख रहे हैं इसमें से दो फंदों को सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। फिर हम देखिए धागे को ऐसे पीछे रखेंगे और इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, इसको सिलाई पर लेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर ऐसे डाल देंगे और इसको पलट के आगे कर देंगे। अब हम ये छह फंदे सीधे बुन लेते हैं। देखिए एक दो तीन, चार, पाँच और ये छः। अब ये वाला जो फंदा है इसे छोड़ेंगे, इस वाले नेक्स्ट फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे, इसको उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे। इस फंदे को पीछे से लाएंगे और यहाँ आगे कर देंगे और दोनों फंदों को हम सीधा बुनेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे ये आठ फंदे हो गए। अब ये जो उल्टे फंदे दिख रहे हैं आपको, इसमें से दो को सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। अब इन फंदों को हमें ट्विस्ट करना। देखिए आप ऐसे भी बना सकती हैं, दो तरीके हैं, एक तो जो पहले बताया और एक ये है कि इस सीधे फंदे को आप थोड़ा सा लूज करके और यहीं पर आगे से सिलाई डालकर पहले सीधा बना लीजिए और फिर ये जो उल्टा है इसमें आगे से ऐसे सिलाई लीजिए और इसको ऐसे करके सीधा बुन दीजिए। मैंने दो तरीके बताए हैं फंदे ट्विस्ट करने के, जो आपको आसान लगे वैसे कर लीजिए। अब देखिए दो तो ये हो गए, ये तीन, चार, पाँच और ये छः। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो बैक साइड से हम ऐसे लेंगे, इसे उतार कर यहाँ डाल देंगे और इसको पीछे से आगे कर देंगे और इन दोनों को भी सीधा बुन देंगे। तो यहाँ आठ फंदे सीधे हो गए। लास्ट में बच गए हैं दो, एक फंदे को सीधा बुनेंगे और एज स्टिच को उल्टा बना देंगे। तो ये हमारे डिजाइन के यहाँ पर तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप पूरा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। इस पांचवी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे बनाएंगे। ये देखिए पहला फंदा एज स्टिच है, उसके बाद इन तीन फंदों को भी हम उल्टा बुनेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, तो एज स्टिच के बाद तीन फंदे उल्टे। अब हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर हमें छह फंदे उल्टे बनाने हैं, तीन फंदे इधर वाले डिजाइन के और तीन नेक्स्ट वाले डिजाइन के, तो टोटल हम छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे बनाएंगे, तीन इधर के डिजाइन के और तीन नेक्स्ट वाले डिजाइन के, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। और लास्ट में देखिए ये चार फंदे हम पहले सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये हमारे जो चार फंदे बचेंगे ना, इनको हम उल्टा ही बुन देंगे। तो यहाँ पर डिजाइन की पांचवी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी छठी सिलाई और उल्टी तरफ। उल्टी साइड आपको ऐसे ही करते जाना है। जब इधर से आपके जो फंदे उल्टे होंगे वो इधर सीधे बनेंगे, जो इधर से सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे। थोड़ा सा आपको बना के दिखा रही हूँ, ये देखिए। पहला फंदा एज स्टिच है, इसको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, धागा पीछे। अब छह फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो देखिए तीन यहाँ सीधे, चार उल्टे, और ये जो छह सीधे हैं ना, इसमें से तीन इधर के डिजाइन है, तो तीन, चार, सात और तीन दस। यही डिजाइन हमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो छठी सिलाई पर सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बना लीजिए। तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए छठी सिलाई को कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सातवीं सिलाई पर देखिए कैसे बनाएंगे। पहला फंदा इसका एज स्टिच है। अब धागा पीछे करेंगे और ये जो तीन उल्टे दिख रहे हैं इसमें से दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये एक उल्टा और ये सीधा, इन्हें हम ट्विस्ट करेंगे। तो इसको ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर ऐसे ले आएंगे और इसको पलट के आगे कर देंगे। और अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने बना लिए। अब ये वाला जो फंदा है और ये वाला, इसको ट्विस्ट करेंगे। तो बैक साइड से ऐसे उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, सीधे वाले को यहाँ ले आएंगे और इस दोनों को अब हम सीधा बना देंगे। तो देखिए ये वाले अब हमारे छह फंदे हो गए। धागा हमारा पीछे ही रहेगा क्योंकि पूरी सिलाई अब हमें ये सीधी बुननी है, लेकिन फंदों को ट्विस्ट करते हुए। तो अब देखिए एक, दो और ये तीन और ये चार, ये चार फंदे अब हमने यहाँ पर सीधे बनाए, ये उल्टा और ये सीधा, इन्हें हम ट्विस्ट करेंगे। तो ऐसे लेंगे, उल्टे वाले को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर हम इसको पहले डाल देंगे, इसे पलटकर आगे करेंगे। और फिर से हमें देखिए एक, दो, और ये तीन, चार फंदे सीधे बनाने हैं। फिर ये वाला जो सीधा इसे छोड़कर उल्टी साइड से, बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतार कर यहाँ ले आएँगे और ये जो पीछे फंदा है इसको अब हम आगे कर देंगे और इन दोनों फंदों को भी सीधा बनाएँगे। तो ये छह फंदे हो गए। अब ये जो उल्टे दिख रहे हैं इसमें से हमें चार फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये वाला जो फंदा है उल्टा, इसे छोड़ेंगे, इस सीधे वाले में सिलाई डाल लेंगे, इसको उतारेंगे, पीछे वाली सिलाई पर ऐसे डाल देंगे, इसे पलट कर आगे करेंगे। चार फंदे अब सीधे, देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब इस उल्टे सीधे वाले फंदे को छोड़कर ये जो उल्टा है बैक साइड से सिलाई डालेंगे, इसे उतार कर आगे कर देंगे और इसे पीछे से यहाँ डाल देंगे और इन दोनों को भी सीधा बुनेंगे। लास्ट में बचेंगे आपके तीन फंदे, इनमें से दो को सीधा और एज स्टिच को उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई, आठवीं सिलाई उल्टी साइड से। इसे आप बिल्कुल उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि हम कैसे बनाएँगे। तो ये देखिए जो हमारी नौवीं सिलाई है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट सिलाई है, इसे आप पूरा ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब हम धागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब हम धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे। पूरी सिलाई अब आपने ऐसे ही बनाते जाना है। ये देखिए स्टार्टिंग में एक सीधा, तीन उल्टे, दो सीधे और तीन उल्टे। यही डिजाइन आपने बार बार रिपीट करते जाना है। हमारा जो एक डिजाइन है वो देखिए यहाँ पर कंप्लीट होता है, एक सीधा, तीन उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे, एक सीधा। तो यहाँ तक हमारे दस फंदे होते हैं। अब ये नेक्स्ट वाला जो सीधा बुना है ये दूसरे डिजाइन का हो जाता है। तो ऐसे ही पूरा आप काउंट कर लीजिए। स्टार्टिंग में एक उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे। देखिए धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, दो सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, फिर हम धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और तीन उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक को सीधा बना देंगे और एज स्टिच को उल्टा बुनेंगे। तो नौवीं सिलाई पर पूरी सिलाई में एज स्टिच के बाद एक सीधा, फिर उसके बाद तीन उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे, दो सीधे, ऐसे करते हुए लास्ट में भी एक सीधा और एज स्टिच हमने उल्टा बुन दिया है। अब आ जाइए इसकी दसवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। वही करना है, जो फंदे इधर उल्टे हैं वो इधर सीधे हो जाएंगे, जो इधर से सीधे हैं वो इधर उल्टे हो जाएंगे। थोड़ा सा बनाकर दिखा रही हूँ क्योंकि डिजाइन थोड़ा सा मुश्किल है। ये हो गया हमारा एज स्टिच। अब ये फंदा जो सीधी साइड से सीधा है तो उल्टा बुन दिया। अब धागा पीछे और यहाँ तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। उसके बाद धागा पीछे और तीन फंदे सीधे। ऐसे करते हुए आप सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा करके दसवीं सिलाई को बना दीजिए। तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए मैंने इसकी दसवीं सिलाई को कंप्लीट कर दिया। अब आज ये इसकी ग्यारहवीं सिलाई और सीधी साइड पर, ग्यारहवीं सिलाई पर हमारा ये वाला डिजाइन कंप्लीट होगा। और देखिए डिजाइन की जगह चेंज होगी, ये वाले जो फंदे हैं इस पर नेक्स्ट वाले डिजाइन की जो बेसिक रो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये हमारे डिजाइन की ग्यारहवीं सिलाई है, इसे आप ध्यान से देखिए। पूरी सिलाई में हमें फंदे ट्विस्ट करने हैं और सीधा बुनना है। एज स्टिच के बाद धागा पीछे करेंगे और ये देखिएगा ये वाला जो फंदा है यहाँ से हम बैक साइड से दो फंदों में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इस फंदे को उतारेंगे और यहाँ आगे ले आएंगे। इन दोनों फंदों को यहाँ पीछे से लाएंगे और इनको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए एक, दो और ये वाला तीन। अब देखिए यहाँ पर ये एक फंदा उल्टा है और ये वाला सीधा। आगे से इस फंदे को ऐसे लेंगे, इस एक फंदे को उतारेंगे और यहाँ बीच में ले आएंगे, इसे पलटकर यहाँ डाल देंगे। इस फंदे को अब हम सीधा बुनेंगे। देखिए एक और ये दो।
अब ये वाला सीधा और एक फंदा ये उल्टा, बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, सीधे को उतार कर यहाँ ले आएंगे और ये जो हमारा उल्टा फंदा है इसको पीछे से यहाँ बीच में कर देंगे और दोनों फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से ये डिजाइन हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है। अब देखिए ये जो दो उल्टे फंदे हैं और ये सीधा, यहाँ नेक्स्ट डिजाइन की बेसिक रो तैयार हो रही है। इस सीधे फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, बैक साइड से ऐसे सिलाई पर लेंगे, इसे पलटकर हम यहाँ डाल देंगे और इन तीनों फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये सीधा फंदा और यहाँ पर जो तीन उल्टे हैं इसमें से ये दो, बैक साइड से ऐसे सिलाई में दो फंदे डाल लेंगे, इस सीधे को उतारेंगे और यहाँ ले आएंगे और पीछे से इन दोनों फंदों को हम यहाँ कर देंगे। और अब ये ट्विस्ट हो चुके हैं तो तीनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। तो देखिए इस एक डिब्बी में यहाँ चार फंदे थे, इसमें हमारे छह हो गए हैं जो नेक्स्ट स्टार्टिंग है। अब ये एक उल्टा एक सीधा, इन्हें हम ट्विस्ट करेंगे। तो इस सीधे वाले फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, इस उल्टे को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे हम पलट के यहाँ कर देंगे और अब देखिए इन दोनों फंदों को हम सीधा बना देंगे। अब ये सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को हमें ट्विस्ट करना है। तो बैक साइड से इस फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इसे उतार कर हम आगे कर देंगे और इसे बीच में ले आएंगे। दोनों फंदों को अब हम सीधा बुन देंगे। अब देखिए ये दो उल्टे हैं और ये वाला सीधा है, तो आगे से इस सीधे फंदे में सिलाई डालेंगे, दोनों उल्टे फंदे को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे हम ऐसे पलट कर आगे कर देंगे। तीन फंदे ये सीधे, एक और ये देखिए दो और ये तीन। अब ये सीधा और इधर से दो उल्टे, तो बैक साइड से इन दोनों फंदे में हम सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे। इन दोनों को हम पीछे से बीच में कर देंगे और अब ये तीनों फंदे हमें सीधे बनाने हैं। अब देखिए ये एक उल्टा है और एक सीधा है, आगे से ऐसे सीधे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, उल्टे को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर करेंगे, इसको हम पलट के आगे डाल देंगे। दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे। अब ये सीधा और एक इधर से उल्टा, बैक साइड से ऐसे फंदे में सिलाई लेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ कर देंगे, पीछे से फंदे को लाएंगे और यहाँ आगे कर देंगे। इन दोनों को भी हम सीधा ही बना देंगे।
अब देखिए यहाँ पर ये दो उल्टे और एक सीधा, इस सीधे में ऐसे सिलाई लेंगे, इन दोनों को उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई पर डाल देंगे। इसे हम पलट के आगे कर देंगे और ये तीनों फंदे अब हम सीधे बना लेंगे। और अब हमारा लास्ट का एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की 11 सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई और नेक्स्ट डिजाइन की स्टार्टिंग हो चुकी है। अब बारहवीं सिलाई को हम उल्टी साइड से पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। यहाँ कुछ नहीं करना है क्योंकि सीधी साइड से सभी फंदे हमारे सीधे बुने गए हैं। तो अब ये बारहवीं सिलाई उल्टी तरफ से हमें पूरी उल्टी बनानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे डिजाइन की पूरी बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब हमें इन्हीं बारह सिलाइयों को दोबारा से रिपीट करना है, लेकिन जगह चेंज हो जाएगी। अब हमारा डिजाइन यहाँ बनेगा। ये हमने पहले चार बेसिक रो बनाई, उसके बाद जो बारह सिलाइयाँ बुनी हैं अब हमें दोबारा से उन्हीं को रिपीट करना है, सिर्फ जगह चेंज करते हुए। तो ध्यान से देखिएगा कि अब हम इन्हें कैसे बनाएंगे। पहला फंदा, क्योंकि यहाँ पर हमारी तेरहवीं सिलाई है और सीधी साइड है, तो एक बार इसकी स्टार्टिंग देख लीजिए। पहला फंदा एज स्टिच है, धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर अब हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए ये चार फंदे आपको जो दिख रहे हैं इनको उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब हम धागा पीछे करेंगे और ये वाले छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। अब हमें चार फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो, तीन और ये चार। अब धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट में आपके चार फंदे बचेंगे, इसमें से तीन फंदों को सीधा बनाएंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तेरहवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। अब मैं आपको उल्टी साइड की सिलाइयाँ बुनकर नहीं दिखाऊंगी, सिर्फ बताऊंगी। जो फंदे इधर से सीधे हैं उनको इधर उल्टा बना लीजिए, जो इधर से उल्टे हैं उनको यहाँ सीधा बनाते हुए आप इसकी फोर्टीन यानी चौदहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड, चौदहवीं सिलाई को मैंने सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब हमारी पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। पंद्रहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पूरी सिलाई हमें सीधी बुननी है, लेकिन फंदे ट्विस्ट करते हुए एज स्टिच के बाद धागा पीछे करेंगे और ये जो हमारे तीन फंदे हैं इसमें से हम दो को सीधा बनाएँगे, एक और ये दो। अब ये सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो ऐसे लेंगे, इसे हम यहाँ पर ले आएँगे और इसको पीछे से आगे कर देंगे और दोनों फंदों को सीधा बनाएँगे। अब यहाँ पर हमें दो फंदे सीधे बुनने हैं, एक और ये दो। अब देखिए ये वाला और ये वाला, इन फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। तो इस फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इस फंदे को उतारेंगे और देखिए बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। ये जो सिलाई पर लिया इसे पलट कर आगे कर देंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे बनाए, ये सीधा और ये उल्टा। इस फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे, सीधे को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर ले आएँगे। इसको पीछे से हम आगे कर देंगे और दोनों फंदों को सीधा बनाएँगे। अब ये जो उल्टे फंदे हैं ये दो सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। अब ये एक उल्टा एक सीधा, इन्हें हमें ट्विस्ट करना है। तो इसको ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलटकर हम आगे करेंगे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे। अब ये वाला और ये वाला यहाँ पर हमें ट्विस्ट करना, तो बैक साइड से ऐसे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इसे यहाँ पर ले आएँगे और इसको पीछे से आगे कर देंगे और दोनों फंदों को सीधा बना देंगे। तो यहाँ तक यहाँ तक हमारे जो है ये यहाँ से यहाँ तक आठ फंदे सीधे बनते हैं। अब ये जो उल्टे दिख रहे हैं इसमें से हम दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये दो। अब ये वाला उल्टा और ये सीधा, इनको भी हमें ट्विस्ट करना है। तो इसे हम पीछे से यहाँ कर देंगे और इसको आगे ले आएँगे और यहाँ एक, दो, तीन और ये चार फंदे लास्ट के सीधे आ गए और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो पंद्रहवीं सिलाई डिजाइन की हमारी कंप्लीट हो गई। सोलहवीं सिलाई उल्टी साइड से बिल्कुल उल्टी बन, बनानी है, तो इसे आप कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सोलह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और अब हमारी सत्तरवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सत्तरवीं सिलाई को देखिए, पहले फंदे को हम उल्टा बनाएँगे, ये हमारा एज स्टिच हो गया। धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागे को अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे यहाँ हम सीधे बनाएँगे। देखिए, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ, छह फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। लास्ट में बच गए तीन फंदे। दो फंदे हम सीधे बना देंगे और एज स्टिच को उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की सत्तरवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। अठारहवीं सिलाई उल्टी साइड से, जो फंदे आपके इधर उल्टे वो इधर सीधे, यानी सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए आप इसकी अठारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अठारह सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। उन्नीसवीं सिलाई है और सीधी साइड है। उन्नीसवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा कि हमें कैसे बनाना है। ये देखिए, पहला फंदा ये एज स्टिच है, इसको हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। अब ये सीधा और ये उल्टा, इन्हें हमें ट्विस्ट करना है। तो बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, इस सीधे वाले को हम फ्रंट वाली सिलाई पर ले लेंगे और इसको पीछे से लाकर यहाँ डाल देंगे और इन दोनों फंदों को भी अब हम यहाँ सीधा बना देंगे। अब यहाँ पर हमें चार फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए जो हमारे उल्टे दिख रहे हैं इसमें से चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये एक उल्टा और ये सीधा, इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलट कर आगे कर देंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने सीधे बना लिए। अब ये वाला जो सीधा और ये उल्टा, इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो ये देखिए इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसको उतार कर आगे कर देंगे और इसे पीछे से लाएँगे और बीच में करके सीधा बुनेंगे। तो ये हो गए। अब हमें ये जो उल्टे दिख रहे हैं इसमें से फिर चार फंदे सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब ये उल्टा और ये सीधा, आप यहाँ इसे ऐसे भी बना सकते हो, सीधे वाले को पहले बुन लीजिए और आगे से सिलाई डालकर उल्टे वाले को बाद में बुनकर उतार दीजिए। और फिर ये जो सीधे फंदे हैं इसमें से इनको हम दो को बुन लेंगे। ये वाला जो सीधा और ये उल्टा, इन्हें हमें ट्विस्ट करना है। तो देखिए बैक साइड से ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पीछे से लाएँगे और यहाँ कर देंगे।
और इनको अब हम यहाँ सीधा बना देंगे। अब ये जो उल्टे दिख रहे हैं, इसमें से हमें चार फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये उल्टा और ये सीधा। आगे से इस फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतार कर यहाँ डाल देंगे और इसे आगे कर देंगे। और अब एक, दो और ये तीन लास्ट में सीधे हो गए और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो 19 सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बीसवीं सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे डिजाइन की 20 सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। 21वीं सिलाई है और सीधी साइड है। 21वीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे। पहला फंदा हमारा एज स्टिच है। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे यहाँ उल्टे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे करेंगे और यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे। इक्कीसवीं सिलाई पर अब हमें ऐसे ही बनाते जाना है, सिर्फ स्टार्टिंग में ध्यान रखिए। एज स्टिच के बाद ये एक सीधा, तीन उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे और दो सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे। और लास्ट में बचेंगे आपके दो फंदे, एक फंदे को सीधा बना लीजिए और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की 21वीं सिलाई कंप्लीट हो गई। 22वीं सिलाई है और उल्टी साइड है। इधर जो उल्टे हैं वो इधर सीधे बनेंगे, इधर जो सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे, यानी उल्टे पर उल्टा और सीधे पर सीधा बनाते हुए 22वीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए 22 सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं और 23वीं सिलाई है और सीधी साइड है। 23वीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, 23वीं सिलाई पर अब हमारा ये वाला डिजाइन पूरा होगा और ये वाला डिजाइन यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा।
तो ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे, ये सीधा और ये एक फंदा उल्टा। तो बैक साइड से एक फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसे उतार कर हम यहाँ ले आएंगे और इसे पीछे से आगे कर देंगे और इन दोनों फंदों को अब हम यहाँ सीधा बना देंगे। अब देखिएगा, ये दो उल्टे और ये सीधा, आगे से इस सीधे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई से देखिए इन फंदों को यहाँ ले लेंगे, इसे हम यहाँ पलट कर आगे डाल देंगे और इन तीनों फंदों को अब हम सीधा बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये सीधा और ये दो उल्टे, बैक साइड से इन दो फंदों में हम यहाँ ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसको उतार कर यहाँ आगे कर देंगे और पीछे से दोनों फंदे हम बीच में ले आएंगे और अब इन तीनों फंदों को हम यहाँ सीधा बना देंगे। तो देखिए ये ट्विस्ट किए हुए हमारे यहाँ छह फंदे हो गए। अब देखिए धागा हमारा पीछे ही रहेगा, ये एक उल्टा और ये सीधा, यहाँ ये वाला डिजाइन कंप्लीट हो रहा है। इस सीधे फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलटकर आगे करेंगे और ये दो फंदे अब हम सीधे बना देंगे। अब देखिए ये सीधा और ये उल्टा, बैक साइड से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे। अब इसे हम यहाँ पर कर देंगे और इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। तो देखिए ये वाला डिजाइन कंप्लीट हो रहा है और यहाँ नेक्स्ट की स्टार्टिंग हो रही है। अब यहाँ भी नेक्स्ट की स्टार्टिंग होगी तो ये दो उल्टे एक सीधा, सीधे फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलटकर हम आगे डाल देंगे और ये तीन फंदे अब सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये एक फंदा सीधा और ये दो उल्टे, बैक साइड से इन दो फंदों में सिलाई डाल लेंगे, इस एक सीधे को उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे, पीछे से दोनों फंदों को बीच में ले आएंगे और इन तीनों फंदों को यहाँ हम सीधा बुन देंगे, एक, दो और ये तीन। पूरी सिलाई हमें ट्विस्ट करते हुए सीधी बनानी है। ये एक उल्टा, ये सीधा, इसको ऐसे लेंगे, इसको पीछे से बीच में कर देंगे और इसको आगे डाल देंगे। ये दोनों अब हमें सीधे बनाने हैं, एक और ये दो। अब ये सीधा और ये उल्टा, बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डाल लेंगे, सीधे वाले को उतार कर फ्रंट वाली सिलाई पर ले आएंगे और इसे पीछे से बीच में करेंगे और इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये दो उल्टे एक सीधा, आगे से सीधे फंदे में सिलाई लेंगे, इन दोनों को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलटकर हम आगे करेंगे और ये तीन फंदे अब हमें सीधे बनाने हैं।
अब देखिए ये सीधा, ये दो उल्टे, बैक साइड से इन दो फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे, यहाँ डाल देंगे। इन दोनों फंदों को हम यहाँ कर लेंगे और तीन फंदे हो गए अब हमारे ट्विस्ट किए हुए, इनको भी सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारे छह बन गए, ये उल्टा और ये सीधा। आगे से इस फंदे में ऐसे लेंगे, इसे उतार कर यहाँ डाल देंगे और इसे पलट कर सबसे आगे कर देंगे और ये दोनों फंदे अब हम सीधे बुन लेंगे। लास्ट का हमारा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन देंगे। तो ये हमारे डिजाइन की यहाँ पर तेईसवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। चौबीसवीं सिलाई उल्टी साइड से, इसे आप पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चौबीस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई और चौबीस सिलाइयों में हमारा ये डिजाइन ओवर हो गया है। अब देखिए जो मैंने चौबीस सिलाइयाँ आपको बनाकर दिखाई हैं, इन्हीं चौबीस सिलाइयों को अब आगे आगे बार बार रिपीट करते जाना है। मैं आपको इसकी स्टार्टिंग एक बार करके दिखा देती हूँ और फिर भी अगर डिजाइन को बनाने में कोई दिक्कत आती है तो वीडियो को बैक कर लीजिए और जैसे मैंने यहाँ से पहली सिलाई बुननी बताई है इसके ऊपर आप रिपीट कर सकते हो। तो पहली एक बार यहाँ से स्टार्टिंग बता रही हूँ, ध्यान से देखिए। पहला फंदा एज स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। उसके बाद देखिए ये एक और ये दो फंदे हमारे ये यहाँ पर उल्टे आ गए हैं एज स्टिच के बाद। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ छह फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। सेम टू सेम जैसे हमने यहाँ से बुना था वैसे ही अब यहाँ से शुरू हो गया है। एज स्टिच के बाद दो उल्टे, छह सीधे, धागा अपनी तरफ चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, फिर धागा अपनी तरफ और चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर धागा पीछे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इन्हें आप उल्टा बुन लीजिए, दो डिजाइन के और एक एज स्टिच। तो ये यहाँ पर हमारी इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। तो फ्रेंड्स इन्हीं चौबीस चौबीस सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करेंगी तो इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.